Welcome, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Charbhuja Emitra पर। आज के वीडियो में आपके साथ में जो home guard की वैकेंसी आई है उसके बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा, तो आशा करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर हम बात करें इस विज्ञप्ति की, तो ये विज्ञप्ति 9 तारीख को आ गई थी, तो वीडियो हम थोड़ा लेट ही बना रहे हैं, पर मैं आपके साथ में कंप्लीट इसकी इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा। सबसे पहले आप देखें तो निदेशालय गृह रक्षा राजस्थान उदयपुर की तरफ से ये वैकेंसी का आया है। इसमें अगर हम देखें तो इसमें आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी गई है कि बटालियनों की कंपनियों में स्वयं सेवकों के अड़तीस सौ बयालीस पदों पर नामांकन के लिए योग्य अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो ये भर्ती पूरी ऑनलाइन, हम जो इसकी एप्लीकेशन है वो आपको ऑनलाइन एसएसओ के माध्यम से भरनी है। डेट की अगर हम बात करें तो बारह एक दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होकर ये ग्यारह दो दो हज़ार तेईस तक भरे जा सकेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि इसमें कंप्लीट बताए गए हैं कि आप लास्ट डेट की इंतज़ार किए बिना ही आप जो फॉर्म है वो सबमिट कर दें, क्योंकि इसमें जो साइट है वो कई बार डाउन हो जाती है। नामांकन के लिए आपके पास में एसएसओ आईडी होनी अनिवार्य है, तो आपको अगर एसएसओ आईडी नहीं है तो आप ई मित्र पर फ्री में आप बनवा सकते हैं। इसमें अगर हम बात करें तो इसमें स्वयं के स्तर पर भी आपको पेमेंट है वो आप जमा करवा सकते हैं। बाकी ई मित्र पर इसमें जो पेमेंट है वो भी दिया गया है। बाकी हाथ से भरे गए आवेदन या हार्ड कॉपी स्वीकार नहीं है, आपको ऑनलाइन ही इसमें सबमिट करना पड़ेगा। तो ये नॉर्मल सी चीज़ें हैं। इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इसमें जो आप फ़ोटो लगाएंगे वो आपका नवीनतम पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होना चाहिए, जिसकी साइज़ 50 से 100 के बी, जिस पर विज्ञप्ति जारी होने की दिनांक और उसके पश्चात की दिनांक अंकित हो। नमूना में हस्ताक्षर आपको 20 से 50 के बी में स्कैन करके ले जाना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, इसमें खास खास चीज़ें मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। जो शुल्क रखा गया है वो ढाई सौ रुपये सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग एस टी एस सी के लिए दो सौ रुपये रखा गया है। शारीरिक दक्षता का जो प्रवेश पत्र है वो आपको एस एस ओ के माध्यम से सूचना करके दे दिया जाएगा। तो इसमें अगर आप देखें तो रिटर्न एग्ज़ाम नहीं होगा, इसमें आपका डायरेक्ट फिजिकली होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कितने पद हैं, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप इस पीडीएफ में देख सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप हमें कमेंट करें। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो गृह रक्षा स्वयं सेवकों के नामांकन चयन प्रक्रिया अप्रैल में प्रथम सप्ताह में संभावना है जो इसका आयोजन किया जाएगा। चयन का विभाग द्वारा उक्त प्रक्रिया की कार्रवाई शारीरिक दक्षता परीक्षा जिसमें पीईटी और शारीरिक मापतौल परीक्षा पीएसटी के माध्यम और दस्तावेज सत्यापन इत्यादि की जो भी सूचना होगी वो वेबसाइट पर, और जो इसका एडमिट कार्ड होगा वो भी जारी कर दिया जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो एसएमएस के माध्यम से सूचना दी जाएगी, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप अपनी एसएसओ आईडी चेक करते रहें। इसमें अगर आप देखें विज्ञप्ति में रिक्तियों में महिला अभ्यर्थियों को 30% आरक्षण क्षैतिज रूप से जो कैटेगरी वाइज है वो दिया जा रहा है। इसके अलावा हम नेक्स्ट और भी कोई ख़ास चीज़ है जो आरक्षण है वो आप देख सकते हैं। इसमें टीएसपी के लिए कितना है तो ये सारा इसमें बताया गया है। ये मानदेय इसमें कितना रहेगा वो भी बताया गया है। शहरी क्षेत्र में निवासियों के लिए योग्यता, और इसमें आप देखें तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, विरुद्ध आवेदन किया गया है तो जैसे कोई रिक्त पद है तो उनके विरुद्ध अगर जो आवेदन है तो वो किया जाता है तो उस तहसीलदार द्वारा जारी मूल निवास का प्रमाण पत्र चाहिए। इसमें हम सबसे मेन अगर हम बात करें न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की अगर हम बात करें तो मान्यता प्राप्त स्कूल से न्यूनतम आठवीं पास होना चाहिए, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा आयु सीमा अगर हम बात करें 18 वर्ष और 35 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, 18 से कम और 35 से अधिक नहीं होनी चाहिए। शारीरिक मापदंड जो चाहिए, न्यूनतम जो ऊंचाई है वो अगर सामान्य क्षेत्र में आप देखें 168 सेंटीमीटर, महिलाओं में 15। तो इस नोटिफिकेशन में अगर आप देखें तो सभी प्रकार की कितनी हाइट चाहिए वो बताया गया है, सीना कितना चाहिए वो बताया गया है, वज़न कितना चाहिए वो बताया गया है। नेक्स्ट में अगर हम बात करें तो इसमें कुछ छूट भी दी गई है, तो ये इसमें बताया गया है कि टीएसपी के लिए कितना क्या छूट है। और आँखों का जो चिकित्सा मापदंड है वो भी आप इसमें चेक कर सकते हैं। और नामांकन के लिए अयोग्यता, जैसे कि किसी भी ऐसे पुरुष या महिला उम्मीदवार को जिसकी एक से अधिक जीवित पति पत्नी हो, नामांकन के पात्र नहीं है। शादीशुदा अभ्यर्थियों के लिए विवाह पंजीकरण पेश करना अनिवार्य होगा। विदाउट विदाउट विवाह पंजीयन के पेश करने पर अयोग्य माना जाएगा। तो ये सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं, नोटिफिकेशन में आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट में अगर हम बात करें तो इसमें आपको कंप्लीट डॉक्यूमेंट लेके जाने। सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसमें पीईटी होगा, जिसमें कि आप देखें तो इसमें आपकी शारीरिक दक्षता परीक्षा ली जाएगी, जिसमें आपकी दौड़ हो गई। तो इसमें आप देखें तो चिपन, चिन अप और गोला फेंक ये रहेगा। नेक्स्ट में अगर आप देखें तो आपका मापतोल किया जाएगा, जिसके भी यहाँ पर आपको नंबर दिए गए हैं और विशेष योग्यता में भी आपको कुछ नंबर दिए जाएंगे, जिसमें आप देखें तो आर एस सी I T के भी आपको 4 नंबर बोनस के रूप में मिलने वाले हैं, तो इसका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। बाकी मौखिक ये आपका नॉर्मल इंटरव्यू हो गया। इसके बाद टोटल अगर आप देखें तो अंक जो है इसे टोटल किया जाएगा और उसके बाद जो सूची है वो जारी की जाएगी। तो पाँच जो आठवीं पास है उनके लिए सबसे बेस्ट वैकेंसी है। अगर कोई भी इसे भरना चाहता है तो ई मित्र पर आकर भर सकता है और आसानी से अपने लिए एक अच्छी खासी जॉब ले सकता है। तो आप भी अगर आठवीं पास हैं तो इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आसपास के जो भी मित्र हैं या फिर अपनी S S O I D से भी इसे भर सकते हैं। कैसे भरना है उसका भी वीडियो मैं बहुत जल्द आपके साथ में शेयर कर दूंगा। इसके लिए आप चैनल के साथ बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही।